हेलो दोस्तों, welcome to my channel the Cricket Solutions. The Cricket Solutions में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की जो वीडियो बना रहा हूं ना यार, वो रियल टाइम पे बना रहा हूं। एक्चुअली कल ही किसी से बात कर रहा था, अपने सब्सक्राइबर से ही बात कर रहा था, और उन्होंने कहा कि उन्होंने, जैसे मैंने कहा था पहले की वीडियोस में कि क्लब कैसे फाइंड आउट करना होता है, तो वो बहुत खुश थे कि उनको रिस्पॉन्सेज आए, ठीक है। लेकिन उन्होंने कल एक गलती कर दी जिसकी वजह से मुझे लगता है पर्सनली कि उनकी वो डील होते होते रह गई। तो आज बस मैं वही टॉपिक के ऊपर वीडियो बना रहा हूं कि ऐसी कौन सी वो एक चीज है जो एमेच्योर क्रिकेटर कभी भी क्रिकेट क्लब को नहीं रिक्वेस्ट करना चाहिए। उसके पहले यह कहना चाहूंगा कि आगे से, मतलब कल से अपने चैनल के ऊपर हर हफ्ता सिर्फ तीन वीडियो आएंगे। वो आएंगे मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे, हर शाम को पांच बजे इंडियन टाइम। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वो जो वीडियो, आने वाले वीडियोस है वो आप मिस ना करें। मेरा नाम है प्रकाश पलांडे, मैं हूं आपका दोस्त, और चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो जिसका टॉपिक है the thing which you shouldn't say or request cricket club in England if you are playing as an amateur player. Okay, तो जैसे हम लोग क्लब फाइंड करते हैं, जब कम्युनिकेशन होता है, बातें चलती रहती है कि आपको क्या फैसिलिटीज चाहिए वगैरह वगैरह। तो मैंने पहले भी बहुत सारे वीडियोस में आपको कहा है कि आप मैच फीस नहीं ले सकते या फिर आप जॉब नहीं कर सकते ऑन स्टैंडर्ड विजिटर वीजा, क्योंकि अगर ऐसी चीज अगर यूके होम ऑफिस को पता चल गई तो वो आपको अरेस्ट करके डिपोर्ट कर सकते हैं। तो वही हुआ एक्चुअली हमारे एक प्लेयर के साथ, बेचारे बहुत बहुत एफर्ट लगा रहे हैं and I am sure that आज ना कल तो उनको क्लब इंग्लैंड में मिल ही जाएगा। I am quite sure about it. तो उन्होंने, उनको क्लब ने, उन्होंने नॉर्मल एप्लीकेशन जैसे मैंने कहा था वैसे उन्होंने भेजा, वहां से उनको रिटर्न भी आया कि हाँ आप आना चाहते हो तो आप हमें बताइए आपको हमारी तरफ से क्या चाहिए। तो यूजुअली प्लेयर ने लिखना चाहिए था, मुझे लगेगा वीजा लेटर, फ्लाइट, एकोमोडेशन और खाना और लोकल ट्रांसपोर्ट। गलती से उन्होंने लिख दिया कि I will need you know job so that he can cover his expenses while in England, जहां पे वो क्लब ने अपने हाथ खड़े कर दिए। तो ये गलती मत करिए कभी भी। दो चीज आप मत पूछिए क्लब से अगर आप एमेच्योर करके क्रिकेट खेलने जा रहे हो on a standard visitor visa in England. Number one, never ask for match fees, number one. Number two, never ask for the job where you will get a cash in hand, never do that. तो ये दो चीजें याद रखिए और प्लीज सर्च करते रहिए, क्योंकि लोगों को वो वीडियो की वजह से लोगों को अच्छे अच्छे रिस्पॉन्सेज आने लगे हैं। और I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो लाइक करिए, और अगर कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करना ना भूलें, and I will try to answer your queries whenever I can. Thank you very much for watching this video. जय हिंद।